Zerodha में bank nifty kaise kharide या आप bank nifty में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Zerodha के थ्रू आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन आता क्यों है सबसे पहले? क्योंकि लोगों को लगता है कि bank nifty को हम सीधा खरीद सकते हैं, क्योंकि आप टीवी पे देखते होंगे bank nifty ऊपर जा रहा है, bank nifty नीचे जा रहा है, निफ्टी ऊपर जा रहा है, निफ्टी नीचे जा रहा है, तो आपको लगता है मैं इसे खरीद लूं। लेकिन जब आप bank nifty खरीदने जाते हैं तो बोलते हैं खरीदने का ऑप्शन ही नहीं आता है। वो इसलिए क्योंकि bank nifty या निफ्टी जो है ये शेयर नहीं है, ये इंडेक्स है और आप इंडेक्स को डायरेक्टली नहीं खरीद सकते हैं। तो अब आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहें तो फिर कैसे इन्वेस्ट करेंगे? तो उसका जो, जो तरीका होता है वो होता है कि कुछ ETF होते हैं, इक्विटी ट्रेडेड फंड्स होते हैं, जो उन सब शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं जो इंडेक्स में लिस्टेड हैं या मिले हुए हैं। तो जितना परसेंट इंडेक्स बढ़ेगा उतना परसेंट ही वो ETF बढ़ता है। तो आप ETF के थ्रू आप इनडायरेक्टली इंडेक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऐसे कौन से ETF हैं? एक्चुअली बहुत सारी कंपनीज के ETF हैं, लेकिन मार्केट में सबसे ज्यादा जो चलता है ETF वो है बैंक बीस। मैं आपको अभी अपने फोन पे भी मैं आपको जो है इसका पूरा मैं डेमो दिखाऊंगा तो किस तरह से वो करते हैं। तो आइए मेरे फोन पे आते हैं। सबसे पहले हम ये Kite की ऐप जो है वो शुरू कर लेते हैं। जब आप शुरू करेंगे तो आप नॉर्मली इस तरह से किसी भी एक वॉच लिस्ट पर आएंगे। ये मेरे केस में वॉच लिस्ट में बहुत सारे शेयर्स के नाम लिखे हुए हैं। आप, आप अगर नया नया शुरू कर रहे हैं तो आपको ये खाली दिखेगी। बाय the way आपने अकाउंट ओपन नहीं किया हो, Zerodha में आपका अकाउंट नहीं है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप ये ऐप डाउनलोड करके उसमें अपना अकाउंट खोल सकते हैं। आप अगर Futures में, म्यूचुअल फंड्स में या ये निफ्टी, bank nifty इनमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप वहां से कर सकते हैं। तो जो ETF मैं बोल रहा हूं, जो सबसे बड़ा ETF है जिसमें आप इन्वेस्ट करके bank nifty को फॉलो कर सकते हैं, वो है बैंक बीस। तो उसमें इन्वेस्ट करने के लिए आप यहाँ पे सर्च में लिखेंगे बैंक बीस, bank B E E S, bank बीस। तो आप देख सकते हैं कि ये बैंक बीस मेरे इसमें एडेड है। आप चाहें तो बीएसई वाला ऐड करें, चाहे तो एनएसई वाला ऐड करें, चाहे तो दोनों ऐड कर लें, वो आपकी मर्जी है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये, ये रेड में जो दिख रहा है ये एनएसई वाला है और ये ब्लू में जो दिख रहा है ये बीएसई वाला है। तो जैसे मान लीजिए मैंने अभी ऐड कर लिया तो ये इस तरह से आपके देखिए बैंक बीस दिख रहा है, ये आपकी वॉच लिस्ट में आ जाएगा। अब इस पे आप टैप करके इसे खरीद सकते हैं। तो ये देखें मैंने टैप किया। अब यहाँ पे एम मान लीजिए ये है कि मैं कुछ दिन, कुछ महीने, कुछ सालों के लिए मैं इसे खरीदना चाहता हूं। तो ये जो बाय वाला जो बटन है हम इस पे क्लिक करते हैं, ठीक है। अब ये इंटरफेस देख के आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है कि यार ये तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा है, कैसे खरीदूं। तो मैं बड़े आसान शब्दों में मैं आपको समझा देता हूं। देखिए टॉप में ये एनएसई का प्राइस है, ये बीएसई का प्राइस है। जिसमें भी आपको प्राइस कम दिख रहा हो खरीदने में आप उस पर क्लिक कर दें, क्योंकि कम प्राइस में हम खरीदना चाहते हैं, ठीक है। अब ये जो है क्वांटिटी आपको एक खरीदनी, दस खरीदनी, सौ खरीदनी है और उसका प्राइस जो है एक का प्राइस चार सौ पैंतीस रुपए कुछ पैसे है जो आपके टॉप पे चल रहा है। यहाँ पे मैं एक क्वांटिटी ही आपको मैं खरीद के मैं आपको दिखाता हूं। ठीक है, अब इसके बाद जो है, क्या आप इंट्राडे में ट्रेड करना चाहते हैं? जैसे हमारे केस में हम नहीं करना चाहते, हम लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं, तो ये लॉन्ग टर्म हमने क्लिक कर दिया। अब इसके अलावा बाकी सबको आप चाहें तो छोड़ सकते हैं, लेकिन ये लिमिट और मार्केट, ये मैं आपको समझा देता हूं। मार्केट जब आप सेलेक्ट करते हैं तो आप देखेंगे कि ये प्राइस वाला जो सेक्शन है वो खाली हो जाता है जब मैं मार्केट पे क्लिक करता हूं, लेकिन जैसे ही मैं लिमिट पे क्लिक करता हूं वो प्राइस आ जाता है, मार्केट पे क्लिक करता हूं वो चला जाता है। इसका मतलब है कि जब आप मार्केट चूज करते हैं तो मार्केट प्राइस पे आपको शेयर इशू होगा, आप प्राइस चूज नहीं करते हैं। जो भी मार्केट में लेटेस्ट प्राइस चल रहा होगा उस पर आपको मिल जाएगा। लेकिन आप बोलो नहीं मुझे तो मेरे प्राइस पे चाहिए, तो आप लिमिट पे क्लिक कर सकते हैं। आपका जो भी प्राइस है वो आप डाल सकते हैं कि आप बोले नहीं मुझे इस प्राइस पे चाहिए, तो आप ये प्राइस डाल दें। इसके अलावा ये S L, S L M, इन सब की अभी आपको जानने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये चीज जानने की जरूरत है। और फिर स्वाइप टू बाय में आप क्लिक करेंगे इस तरह से, तो आप देखिए कि आपका ऑर्डर कंप्लीट हो गया है। तो ये, ये अगर जब कंप्लीट नहीं हुआ होगा तो ओपन में दिखता है, जब आपका ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा तो एग्जीक्यूटेड ऑर्डर में दिया है। तो आप देख सकते हैं कि बैंक बीस एक मैंने जो है वो खरीद लिया है। अब ये खरीद के कहाँ गया है वो आपके पोर्टफोलियो में आ गया है। तो अब यहाँ पे आप पोर्टफोलियो में देख सकते हैं कि बैंक बीस एक क्वांटिटी मैंने खरीद लिया है। अब ये बैंक बीस जो है, अगर bank nifty एक परसेंट ऊपर जाएगा तो बैंक बीस भी एक परसेंट ऊपर जाएगा, bank nifty एक परसेंट नीचे जाएगा तो बैंक बीस भी लगभग एक परसेंट नीचे जाएगा। इस तरह से जब भी आपको, अब ये आज के दिन जिस दिन आपने ये ट्रेड लिया है उस दिन आपको ये पोजीशंस वाले सेक्शन में दिखाई देता है, लेकिन उसके बाद एक दिन के बाद ये होल्डिंग वाले सेक्शन में चला जाता है। तो जब भी आपको इसे बेचना हो इस तरह से होल्डिंग वाले सेक्शन में अगर दिखता है तो वहां क्लिक करके, या पोजीशन वाले सेक्शन में उसी दिन एग्जिट करना है तो इस तरह से क्लिक करके नीचे एग्जिट का जो बटन आता है आप उस पर क्लिक करके एग्जिट कर देते हैं। अब जैसे एंट्री के टाइम में हमने अपना लिमिट ऑर्डर डाला था, अभी मैं आपको मार्केट ऑर्डर डाल के बताता हूँ। मार्केट ऑर्डर में देखिए मैं ऑर्डर स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ कि किस प्राइस में जो है ये बेचा जाए, और मैं इसको स्वाइप टू सेल कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप सेल कर सकते हैं। तो जो भी मार्केट में लेटेस्ट प्राइस था उस प्राइस में आप देख सकते हैं कि ये सेल हो गया। तो ये बाइंग वाला ट्रेड हो गया, ये सेलिंग वाला ट्रेड हो गया। तो इस तरीके से आप जो है वो bank nifty में इन्वेस्ट कर सकते हैं, bank nifty को खरीद सकते हैं। इसमें ETF में जाने का सबसे अच्छा जो कारण होता है वो होता है कि इसमें प्राइस जो है वो कम होता है। जैसे आप अभी यहाँ ये बैंक बीज में देखेंगे तो प्राइस चार सौ पैंतीस रुपए है, लगभग ये जो प्राइस है एक परसेंट ऑफ बैंक बीज के आसपास चलता है। तो आप चार सौ रुपए मतलब चार सौ सवा चार सौ रुपए लगा के भी खरीद सकते हैं, तो आपको थोड़ा और बड़ा अमाउंट आठ सौ, हजार, दस हजार लगा सकते हैं। जबकि आप देखेंगे बैंक बीस जो है वो तियालीस हजार के आसपास चल रहा है, तो आपको पूरा तियालीस हजार लगाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ छोटे अमाउंट से भी आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये जो है ETF का सबसे बड़ा फायदा है। और भी तरीके हैं इन्वेस्ट करने के, जैसे आप बड़े अमाउंट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप उनके फ्यूचर में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन वो एडवांस टॉपिक है, वो नॉर्मली ट्रेडर्स के लिए होता है। हम इन्वेस्टर्स के लिए ETF सबसे अच्छा तरीका है बैंक निफ्टी को खरीदने का और उसमें लंबे समय के लिए इन्वेस्टेड रहने का। बाय the way, मैंने ऐसा ही वीडियो निफ्टी के लिए भी बनाया, तो अगर आप निफ्टी में भी आप निफ्टी को भी आप खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आपके लिए I am sure बहुत हेल्पफुल होने वाला है। और आप चाहे ट्रेड करना चाहते हो, चाहे आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो, दोनों केसेस मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं कि आप ये निफ्टी में कैसे कर सकते हैं। तो स्ट्रांगली सजेस्ट करता हूं कि आप ये वीडियो देखिए। Thank you.